Hello everyone, welcome back. आज हम अपने इस वीडियो में करेंगे class eighth English the English channel book की next poem Nightfall in the City of Hyderabad. This poem is composed by SAROJINI NAIDU. तो ये हैदराबाद सिटी के बारे में है और poem स्टार्ट करते हैं। What do you think cities looked like a hundred years ago? तो आपको क्या लगता है आज से सौ साल पहले ये जो हमारे शहर हैं वो कैसे दिखते होंगे? क्या इन सौ सालों में कोई बदलाव आया है? Read a poem about what the city of Hyderabad was like during SAROJINI NAIDU's lifetime. तो ये जो पोयम है ये SAROJINI NAIDU द्वारा रचित है और उनके समय में, उनके जब वो जीवित थीं, उनके समय में सिटी ऑफ हैदराबाद जो है वो कैसा था इस बारे में इस पोयम में मेंशन किया गया है। See how the speckled sky burns like a pigeon's throat, jewelled with embers of opal and peridot. तो पहले मीनिंग देख लेते हैं। स्पेकल्ड मीन्स होता है डॉटेड और here dotted with stars. Pigeon's throat, pigeon's throat से स्पेकल्ड स्काई को कंपेयर किया गया है। ज्वेल्ड, ज्वेल्ड होते हैं रत्न। Embers of opal and peridot, ये दोनों ही रत्न हैं, प्रीशियस स्टोन। ओपल होता है सेमी ट्रांसपेरेंट जेमस्टोन और पेरीडॉट होता है येलो गोल्ड जेमस्टोन। यहाँ कवयित्री आसमान की सुंदरता का वर्णन कर रही हैं। आसमान में रंग बिरंगे बादल दिखाई दे रहे हैं जो कि सिटी में जो लाइट्स हैं उनका रिफ्लेक्शन है, जो कबूतर के गले के समान चमक रहा है। आसमान के रंग बिरंगे बादलों को कबूतर के गले से कंपेयर किया गया है। ये ओपल और पेरीडॉट से जड़ित हैं और मानो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आसमान में अनगिनत तारे नहीं हैं बल्कि उनको रत्नों से जड़ दिया गया है। See white river that flashes and scintillates, curved like a tusk from the mouth of the city gates. तो इन दो पंक्तियों में नदी का वर्णन किया गया है, मूसी नदी का वर्णन जो कि हैदराबाद में है, और इस तरह से सफ़ेद नदी जो मूसी नदी है वो चमक रही है और मुड़ रही है, जैसे शहर के द्वार से एक हाथी का दांत निकला हुआ हो। Hark from the minaret how the muezzin call floats like a battle flag over the city wall. Hark मतलब होता है लिसन, सुनना। Minarets a tall tower which is attached by mosque, जो कि मस्जिद से जुड़ा हुआ हो। मुज़िन यानी आज़ान की जो आवाज़ होती है, जो लोग प्रे करके लोगों को बुलाते हैं। हम लोगों ने मस्जिदों में जो प्रेयर है उसको सुना होगा। अक्सर हमारे आसपास मस्जिदों में प्रेयर की जाती है और जो नमाज़ पढ़ी जाती है उसकी आवाज़ें हम सुनते हैं।
Floats like a battle flag over the city wall, इसका मीनिंग हुआ कि जो मीनार की आज़ान है वो हमको बुला रही है, जो शहर की दीवारों पर युद्ध के झंडे की तरह लहरा रही है। From trellised balconies, languid and luminous, faces gleam, veiled in the splendor voluminous. Trellised means होता है सपोर्टेड विद वुडन और मेटल बार, हिंदी में झरोके। लैंग्विड मीन्स रिलैक्स्ड। तो झरोखों वाली बालकनियों से आलसी और चमकदार चेहरे, खुशी से चमकते हुए चेहरे, बड़े शान से घिरे हुए बाहर की तरफ देखते हैं, इन नज़ारों का मज़ा लेते हैं। Leisurely elephants wind through the winding lanes, swinging their silver bells hung from the silver chains. Leisurely मतलब काफ़ी स्लोली, काफ़ी धीरे धीरे मस्त चाल चलने वाले हाथी बिल्कुल धीमी धीमी चाल से उन गलियों में जा रहे हैं, उस जुलूस में। स्विंगिंग देयर सिल्वर बेल्स, उनके गले में चांदी की घंटियां चांदी की चेन से टंगी हुई हैं। Round the high Charminar sounds of cavalcades blend with the music of cymbals and serenades. तो यहाँ पर कैवलकेड्स का मीनिंग होता है lines of people on horses और in vehicles forming part of a ceremony. Cymbals एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, ब्लेंड मतलब मिक्स होना। तो ऊंचे चार मीनार के चारों ओर घुड़सवारों की आवाज़ें, झांझ और प्रेम गीतों की ध्वनियाँ मिल रही हैं। Over the city bridge night comes majestical, borne like a queen to a sumptuous festival. Borne means carried by, लाना। समटियस होता है रिच, ग्रांड एंड लग्जीरियंट, मतलब शानदार। तो शहर के पुल पर रात राजसी तरीके से आ रही है, बिल्कुल राजसी अंदाज में आती है और ऐसा प्रतीत होता है मानो जैसे किसी शानदार उत्सव में, समटियस फेस्टिवल में रानी को लाया जा रहा है या फिर रानी आ रही है। SAROJINI NAIDU ने इस कविता में हैदराबाद की सुंदरता को दर्शाया है, वहाँ की सांस्कृतिक ध्वनियाँ और रोज़मर्रा के जीवन शैली का एक जीवंत चित्रण किया है। कवित्री ने विभिन्न दृश्यों और ध्वनियों की सुंदरता को भी दर्शाया है, वर्णन किया है।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।